तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung की जो थीम ऐप होती है उसके अंदर कमाल का एक नया अपडेट आया और कमाल के वहां नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। उसमें जो एक फीचर है बहुत ही कमाल का ये वाला फीचर मुझे लगा, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूं Samsung की जो थीम ऐप होती है उसके अंदर कमाल का नया अपडेट आया और कमाल का नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है आपको मोबाइल में गुड लक ऐप में। गुड लक की ऐप में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर जाएंगे आप, उसके अंदर यहाँ जाएंगे फैमिली में, आपको यहाँ पर थीम पार्क में आपको एन का निशान मिल जाएगा कि मतलब कि कुछ नया अपडेट आया है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो आपको ले जाएगा आपके गैलेक्सी स्टोर पे। गैलेक्सी स्टोर पे जाएंगे तो आपको वहां पर नया अपडेट मिल जाएगा, आपको उसको डाउनलोड या इंस्टॉल या अपडेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर क्या नए फीचर जोड़ दिए गए हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे कमाल का एक नया फीचर जोड़ दिया गया है, add features to change each app icon. मतलब कि आप एक आइकन के मतलब इंडिविजुअल जितने भी आपके मोबाइल में ऐप्स हैं सबके आप आइकन का शेप चेंज कर पाएंगे। और वहां पर नीचे दिया गया more option to select a wallpaper, तो आप वॉलपेपर सेलेक्ट करते हैं तो उसके लिए भी आपको कमाल का वहां ऑप्शन दे दिया गया है। तो उसके लिए मैं आपको कर लेता हूं इसको ओपन। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो सबसे पहले फीचर बताने वाला हूं वॉलपेपर से रिलेटेड। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे तो पहले वाले जो वर्जन पे था विदाउट अपडेट पे सिर्फ आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते थे, करंट वॉलपेपर, गैलरी का। अब यहाँ पर आपको एक और नया ऑप्शन मिलने लगा है जिसका नाम है एक्सप्लोर मोर वॉलपेपर। मतलब कि अगर आप कोई थीम क्रिएट कर रहे हैं तो आप वॉलपेपर डायरेक्टली अपलोड या डाउनलोड करके आप डाल सकते हैं। कैसे कि जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले नीचे मिल रहा है डाउनलोड का मोड, मतलब कि जो भी आपने डाउनलोड करके रखे हैं वॉलपेपर, आपने कोई भी यहाँ पर वॉलपेपर डाउनलोड करा होगा तो वो आपको यहाँ मिल जाएगा। या फिर आपको डाउनलोड करना है तो टॉप फ्री पे क्लिक करेंगे तो जितने भी फ्री वाले वॉलपेपर होंगे सब आपको यहाँ मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आपको न्यू फ्री वाले चाहिए तो वो यहाँ मिल जाएंगे, टॉप पैड मिल जाएंगे, न्यू पैड मिल जाएंगे। मतलब कि आपको जो भी यहाँ डाउनलोड करना है तो आपको अपने हिसाब से कोई भी वॉलपेपर को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद ये सबसे पहला फीचर तो यही है, तो ज्यादा काम का मुझे लगा नहीं। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर बताने वाला हूँ बहुत कमाल का, उसके लिए आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी थीम क्रिएट पे क्लिक हो जाएगी। जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर करना क्या, जो सेकंड फीचर ये वो है ऐप से रिलेटेड, ऐप आइकन से रिलेटेड। तो यहाँ पर आप आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऊपर आइकन पैकेज का, जो कि पहले ही मिलता था, अब भी आपको मिल रहा है। अगर आपको नहीं पता तो आपको यहाँ पर कोई से भी अपना आइकन पैकेज डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद आपको गैलेक्सी थीम पे ले जाएगा। उसके बाद आपको सबसे नीचे आना है और यहाँ पर पॉपुलर फ्री आइकन डाउनलोड कर लेना है। जो भी आपको अच्छे लगे आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो सबसे अच्छा चेंजेस ये आया है, यहाँ पर आपको करना क्या है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे ही आप चेंज आइकन पे क्लिक करेंगे उसके बाद क्या होगा, जितनी भी आपके मोबाइल में ऐप्स इंस्टॉल होंगी सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब आप किसी भी ऐप का आइकन या बोल सकते हैं उसका फोटो या फिर शेप चेंज कर सकते हैं। तो लाइक जैसे मुझे इंस्टाग्राम का यहाँ पर आइकन चेंज करना है, जैसे ही मैं इंस्टाग्राम पे क्लिक करूंगा तो आपको नीचे तीन ऑप्शन मिल रहे होंगे। आपके मोबाइल में अगर दो ऑप्शन आ रहे हैं तो आपको जैसा कि मैंने पहले बताया आपको ऐप आइकन पैकेज डाउनलोड कर लेना है तो आपको यहाँ पर वो दिख जाएगा। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है डिफॉल्ट, गैलरी और लेडर, जो भी आपने डाउनलोड करा आइकन पैकेज वो मिल रहा है। अब यहाँ पर करना क्या है, जैसे मुझे इंस्टाग्राम ऐप में मेरे को अपना जो मेरा आइकन है वहाँ पर मुझे अपनी फोटो लगानी है, तो मैं गैलरी में चला गया। गैलरी में जाने के बाद मैंने अपनी यहाँ पर कोई सी भी फोटो को फाइंड करके यहाँ पर लगा दिया। जैसे ही मैं फोटो को लगाऊंगा तो अब देखेंगे जो आइकन है उसका ऐप का वो मेरी फोटो हो गई है। ऐसे ही अगर आपको किसी और को भी करना है, लाइक मुझे यहाँ पर कैमरे को करना है तो मैं यहाँ कैमरा फाइंड कर लूंगा, कैमरे पे जाऊंगा, यहाँ पर गैलरी पे क्लिक करूंगा। गैलरी में क्लिक करने के बाद मुझे अपनी कोई भी फोटो को यहाँ पर भी लगाना है तो कोई भी फोटो को मैं अपनी यहाँ पर लगा दूंगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी फोटो फाइंड कर लेता हूँ और मैं उस फोटो को वहाँ पर लगा दूंगा। तो लाइक मेरे को ये फोटो वहाँ पर लगाना है तो मैंने वो फोटो यहाँ पर लगा दिया। आप देख रहे होंगे फोटो यहाँ पर लग गई। ऐसे ही आप कितनी भी ऐप्स की यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, जितनी भी ऐप हो, बहुत ही शानदार फीचर है। पहले आप कोई भी ऐप को यहाँ पर मॉडिफाई नहीं कर पा सकते या बोल सकते हैं उसके आइकन को शेप को चेंज नहीं कर सकते थे, बट ये ऑप्शन आपको अब यहाँ पर मिल गया है। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बहुत लोग चाहते हैं कि यार उनकी जो भी पर्सनल ऐप से किसी को पता ना चले, तो आप उस फीचर का यूज़ कर सकते हैं जिससे बहुत कम लोग उसको फाइंड कर पाएंगे। अगर आपको यहाँ पर इसको नहीं लगाना, आप यहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ पर जो भी आपने आइकन पैकेज डाउनलोड करा है तो आप उसके साथ भी मिलता जुलता यहाँ पर लगा सकते हैं। या अगर आप चाहते हैं आपको वापस वैसे ही चाहिए तो आप यहाँ पर क्लिक करें, डिफॉल्ट पे क्लिक करें तो ये डिफॉल्ट पे हो जाएगा। दोस्तों यही लेटेस्ट अपडेट या लेटेस्ट नया चेंजेस यही था। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।